हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर Engineering Mathematics, बीएससी, एमएससी या फिर स्टूडेंट किसी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं लाइक CSIR NET, GATE, IIT JAM, तो मेरा जो चैनल है वो बहुत ही हेल्पफुल है। और स्टूडेंट यहाँ मैं आज आपको पढ़ाने वाला हूँ कुछ एग्जाम्पल isomorphism के ऊपर। Then उसके बाद मेरी जो नेक्स्ट क्लास होगी उसके अंदर मैं isomorphism पे बेस्ड थ्योरम्स का प्रूफ बताऊंगा। तो एक बार आपको isomorphism समझने की जरूरत है, उस पर बेस्ट कुछ एग्जाम्पल समझने की जरूरत है। स्टूडेंट यहाँ पे मैं जो group theory है इस पे काफी सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ, लाइक ग्रुप क्या होता है, सब ग्रुप क्या होता है, cyclic group, cosets, quotient group, normal sub group, then इसके ऊपर बेस्ट एग्जाम्पल थ्योरम स्टूडेंट यहाँ पे जो I T बारह यहाँ पे जाके मेरे पुराने वीडियोस आप देख लीजिए। और स्टूडेंट इससे पहले मैंने जो पढ़ाया था वो होमोमॉर्फिज्म पढ़ाया था, और होमोमॉर्फिज्म क्या होता है, कर्नल ऑफ होमोमॉर्फिज्म क्या होता है, और स्टूडेंट उसके बेस्ड मैंने यहाँ पे थ्योरम्स बताई थी like fundamental theorem of homomorphism, वो भी मैं आपको बता चुका हूँ, तो वो भी आप एक बार आई पे जाके देख लीजिए। उसके बाद आप यहाँ पढ़ेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा समझ में आने वाला है। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल ऑफ होमोमॉर्फिज्म। सो स्टूडेंट देखिए फर्स्ट यहाँ पे isomorphism की डेफिनेशन क्या होती है, पहले हम डेफिनेशन की बात करते हैं कि isomorphism होता क्या है। तो स्टूडेंट मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि isomorphism होता क्या है। कोई भी आ, जो हम लोग यहाँ मैपिंग डिफाइन करते हैं जी से जी डैश पे, राइट, वो होमोमॉर्फिज्म होना चाहिए, और होमोमॉर्फिज्म के साथ अगर वन वन और ऑन्टो होता है तो वो क्या होता है, isomorphism होता है। सो isomorphism की डेफिनेशन देखिए, homomorphism F from G star to group G dash operation O दे रखा है, is an isomorphism if F is one one होना चाहिए। वन वन की डेफिनेशन क्या होती है, अगर F A is equal to F B then A is equal to क्या आना चाहिए, बी आना चाहिए। अगर यहाँ पे दो पॉइंट की मैपिंग से एफ ए और एफ बी पे जा रही है और एफ ए एफ बी दोनों बराबर, तो इसका मतलब ए और बी क्या होगा, बराबर होगा, ये वन वन होता है, राइट। एफ इज ऑन्टो, इसका मतलब ऑन्टो क्या होता है स्टूडेंट यहाँ पे कि जो भी हमारे पास लाइक ये मैं आपसे बोलूँ कि ये जी है, ये जी डैश है, राइट, ये जी है और ये जी डैश है, तो स्टूडेंट यहाँ पे इसकी जो इमेज आएगी, लाइक जो भी एलिमेंट्स आएंगे इसकी जो इमेज आएगी वो क्या आएगी, एफ जी आएगी, राइट। अगर ये एफ जी जी डैश के बराबर हो जाए, मतलब ये पूरा कवर कर दे, तो ये क्या हो जाएगा, ऑन्टो हो जाएगा, राइट। तो वन वन होना चाहिए, ऑन्टो होना चाहिए, and homomorphism, this is morphism, morphism या होमोमॉर्फिज्म एक ही चीज होता है, तो ये क्या होना चाहिए, होमोमॉर्फिज्म होना चाहिए। तो डेफिनेशन होती है होमोमॉर्फिज्म की क्या होती है, F A star B is equal to F A O F B for all A comma B belongs to G. अगर ऐसा होता है तो इसको क्या बोलते हैं, होमोमॉर्फिज्म। तो स्टूडेंट अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो वो हमारा क्या होता है, isomorphism होता है। From the above definition it is clear that the group Homomorphism is an isomorphism if it is bijection. Student यहाँ पे अगर बाइजेक्शन होता है, बाइजेक्शन का मतलब यहाँ पे क्या होना चाहिए, वन वन एंड ऑन्टो होना चाहिए प्लस होमोमॉर्फिज्म, ठीक है। सो ये सब, uh, ये जो होती है ये डेफिनेशन होती है हमारे पास isomorphism की। स्टूडेंट यहाँ पे isomorphism ग्रुप, आइसोमॉर्फिक ग्रुप क्या होता है, ध्यान दीजिए। Group G is said to be isomorphic to a group G dash if there exist an isomorphism of G onto G dash. मतलब अगर यहाँ पे G और G डैश के बीच में अगर कुछ, कुछ हम यहाँ पे isomorphism डिफाइन कर पाए तो फिर यहाँ पे इसको क्या बोलते हैं हम, group isomorphism बोलते हैं या isomorphism, आइसोमॉर्फिक ग्रुप बोलते हैं। इसको हम इस तरह से डिनोट करते हैं, G is isomorphic to G dash, मतलब दोनों का जो बिहेवियर होगा वो क्या होगा, सेम होगा। इस तरह से यहाँ पे हम आइसोमॉर्फिक का मतलब ये होता है कि दोनों का जो बिहेवियर है वो क्या होगा, सेम होगा, एक जैसा होगा। क्लियर है? तो इसको बोलते हैं हम यहाँ पे आइसोमॉर्फिक या आइसोमॉर्फिक ग्रुप। अब एग्जाम्पल से आपको क्लियर होगा कि क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट लेता हूं स्टूडेंट यहाँ पे, for every group G the identity mapping I G defined by this, यहाँ पे जी से जी पे डिफाइन हो रही है, I G is equal to X for all X belongs to G. <clears throat> अगर हमें ये प्रूव करना है कि ये यहाँ पे isomorphism है कि नहीं, तो स्टूडेंट हम यहाँ प्रूव करेंगे वन वन है, ये ऑन्टो है, ये होमोमॉर्फिज्म है। तो is an isomorphic G in onto step because I G is clearly one one and onto. Student ये जो आइडेंटिटी मैपिंग होती है हमेशा वन वन एंड ऑन्टो होती है। और स्टूडेंट जानते हैं I G is equal to A B is equal to क्या लिख सकता हूँ, ए ए बी, क्योंकि वो एलिमेंट एलिमेंट पे जाएगा और इसको ए को हम वापस आई जी ए लिख सकते हैं और आई जी बी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे होमोमॉर्फिज्म भी हो रहा है, इसका मतलब ये जो मैपिंग होगी ये क्या होगी, आइसोमॉर्फिक होगी, ठीक है ना। नेक्स्ट अगला एग्जांपल देखिए, <clears throat> the map F G plus two to G plus, है ना, लाइक ये इवन इंटीजर से इवन इंटीजर पे जा रहा है, like F X is equal to two X for all X belongs to Z is an isomorphism from Z to to Z. यहां पे आपको प्रूव करना है बिकॉज यहाँ पे X one X two belongs to Z, तो सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पे क्या आएगा, ये होमोमॉर्फिक है। तो स्टूडेंट हम जानते हैं X one plus X two, चूंकि दोनों तरफ प्लस ऑपरेशन है तो हमें क्या करना है, X one plus X two, तो स्टूडेंट क्या आएगा, ये सीधा टू एक्स जाएगा, मतलब ये जो एलिमेंट है यहाँ चला जाएगा two X one plus X two. Student इसको हम अलग अलग लिख सकते हैं, two X one plus two X two. Student two X one की वैल्यू हमारे पास क्या आएगा, एफ एक्स वन आ जाएगा और ये क्या आएगा, एफ एक्स टू। तो स्टूडेंट यहाँ पे ये क्या हो रहा है, होमोमॉर्फिक हो रहा है। स्टूडेंट हम बात करेंगे यहाँ पे वन वन की, वन वन कैसे करते हैं, अगर F X one is equal to F X two, तो अगर हमारे पास X one is equal to X two हो जाता है, ये लेके चले और ये प्रूव हो जाए तो ये हमारे पास क्या होता है, वन वन होता है। तो स्टूडेंट हम जानते हैं एफ एक्स वन की वैल्यू किसके बराबर है, टू एक्स वन है, एफ एक्स टू किसके बराबर है, टू एक्स टू। स्टूडेंट हम जानते हैं बराबर साइन है, टू से टू कैंसिल होगा तो x one is equal to क्या हो जाएगा, X two, that is F X F is one one. Now बात करेंगे स्टूडेंट ऑन टू। हम जानते हैं कि इधर का हर एलिमेंट यहाँ पे क्या होना चाहिए, कवर होना चाहिए, कोई भी एलिमेंट यहाँ पे बचना नहीं चाहिए। तो स्टूडेंट हम जानते हैं कि जितने भी सेट ऑफ इंटीजर में यहाँ पे जो भी एलिमेंट हम कनेक्ट करेंगे जो ट्वाइस होगा तो हर एलिमेंट को ये क्या करेगा, कवर करेगा। इसका मतलब एफ यहाँ पे क्या होगा, ऑन टू होगा। इसका मतलब क्या होगा, Z is isomorphic to two Z. Student एक और एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे, the map F from R plus two R पॉजिटिव रियल नंबर का मल्टीप्लिकेशन में ग्रुप है, ये आर यहाँ पे एडिशन में ग्रुप है, इस पे हमने एक मैपिंग डिफाइन कर रखी है और इस मैपिंग को हम लिख रहे हैं f x is equal to log x, जहां पर x belongs to positive real number and R is an isomorphic because आपको यहाँ प्रूव करना है कि आइसोमॉर्फिक है कि नहीं, तो हम प्रूव करेंगे। इसमें हम यहाँ क्या करेंगे, सबसे पहले हम प्रूव करेंगे होमोमॉर्फिज्म। तो हम जानते हैं f x one into f x two, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन तो इंटू आएगा यहाँ पे, तो हम जानते हैं स्टूडेंट यहाँ पे क्या हो जाएगा लॉग एक्स वन, ये एक्स यहाँ चला जाएगा तो log x one into x two, और हम जानते हैं लॉग की प्रॉपर्टीज हम क्या लिख सकते हैं log x one plus log x two. Student यहाँ पे ये वाला ऑपरेशन आ गया, ठीक है, मतलब यहाँ मल्टीप्लिकेशन किया तो ये प्लस आ गया, स्टूडेंट इसको हम लिख सकते हैं f x one plus f x two, इसका मतलब ये क्या हो गया, होमोमॉर्फिज्म हो गया। स्टूडेंट हम जानते हैं यहाँ पे अगर एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू, ये वन वन की डेफिनेशन है, अगर हम ये लेके चले और ये प्रूव कर देते क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा। तो student f x one is equal to f x two, f x one की वैल्यू लॉग एक्स वन है, एफ एक्स टू की value log x two, student यहाँ से log x one is equal to log x two, इसका मतलब क्या होगा x one is equal to x two होगा। तो यहाँ पे हमने वन वन भी प्रूव कर दिया। स्टूडेंट बात करेंगे ऑन टू, तो हम जानते हैं आर प्लस यहाँ पे जितने भी हमारे पास पॉजिटिव रियल नंबर होंगे, है ना, वो क्या होगा, रियल नंबर लाइक उसको पूरा कवर करेगा, है ना। इसका मतलब यहाँ जो पॉजिटिव रियल नंबर होगा वो रियल नंबर के क्या होगा, आइसोमॉर्फिक होगा, राइट। तो ये तीनों पॉइंट्स हम यहाँ प्रूव कर प्रूव कर सकते हैं कि यहाँ पे क्या आएगा, आइसोमॉर्फिक। ये तो स्टूडेंट नॉर्मल एग्जाम्पल है, पर अब जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपके एग्जाम्पल है वो मैं आपके सामने लेने वाला हूँ। तो यह सबसे पहला एग्जाम्पल है जो एग्जाम में पूछा जाता है। If m is a fixed integer, then show that the following mapping f is isomorphic from z to mz, है ना। मतलब आपको ये प्रूव करना है कि z से mz पर जो मैपिंग होगी वो यहाँ पे क्या होगी, आइसोमॉर्फिक होगी। स्टूडेंट हमने अभी इससे पहले एग्जांपल में यहाँ 2z लिया था तो हमारे पास यहाँ पे 2x था, राइट। अब हम यहाँ पे mz ले रहे हैं ना, तो यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे, दो एलिमेंट लेंगे यहाँ पे स्टूडेंट। सबसे पहले प्रूव करेंगे हम वन वन, है ना। तो वन वन के लिए क्या होता है student, f x one is equal to f x two लेते हैं, ठीक है। तो एफ एक्स वन की वैल्यू क्या आएगी, m x one, f x two की वैल्यू क्या आएगी, m x two. Student m से m cancel, x one is equal to x two आ गया, मतलब ये लेके चले और ये प्रूव कर दिया, इसका मतलब ये क्या हो गया, वन वन हो गया। स्टूडेंट फिर क्या करेंगे हम ऑन टू, ऑन टू के लिए क्या प्रूव करते हैं हम लोग जानते हैं, ये हमारे पास जेड है, ये हमारे पास एम जेड है, ठीक है ना। तो इधर के हर एलिमेंट के लिए यहाँ पे क्या होनी चाहिए, प्री इमेज एग्जिस्ट करनी चाहिए, है ना। इधर कोई भी एलिमेंट खाली नहीं रहना चाहिए, इधर हर एलिमेंट की इधर क्या होनी चाहिए, प्री इमेज होनी चाहिए। अगर ऐसा होता तो ये क्या होता है, ऑन टू होता। तो ये आपको यहाँ दिखाना दिख रहा, for any m x belongs to m z. Student यहाँ पे जो एलिमेंट है वो क्या आएगा, एम एक्स टाइप का है, right, belongs to m z, there exist x belongs to z, इसके कॉरस्पॉन्डिंग एक z x यहाँ पे क्या करेगा, z में होगा, such that f x is equal to m x, इसका मतलब f यहाँ पे क्या है, ऑन टू, मतलब इधर कोई भी हमारे एलिमेंट एम एक्स टाइप का है तो उसके लिए यहाँ पे एक x क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा, इसका मतलब ये क्या है, ऑन टू है। देन स्टूडेंट बात करेंगे हम होमोमॉर्फिज्म की, तो क्योंकि वन वन और ऑन टू क्या होना चाहिए, होमोमॉर्फिज्म होना चाहिए। तो स्टूडेंट ये लेके चलेंगे f x one plus x two, student क्या होता है हम जानते हैं m x one plus x two हो जाएगा। स्टूडेंट इसको एम को अलग अलग डिवाइड करेंगे, हम जानते हैं इसकी वैल्यू एफ एक्स वन के बराबर होती है, इसकी वैल्यू एफ एक्स टू के बराबर होती थी, ये इसके बराबर है, इसका मतलब यहाँ पे एफ क्या है, होमोमॉर्फिज्म है। तो स्टूडेंट हमने देखा यहाँ पे ये वन वन भी है, ये ऑन टू भी है और ये होमोमॉर्फिज्म भी, इसका मतलब ये जेड किसके, एम जेड के आइसोमॉर्फिक है, ठीक है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे इसको हम प्रूव करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल एक को देखिए, show that the additive group R plus, आपको ये प्रूव करना है कि एक एडिटिव ग्रुप है R plus of a real number is isomorphic to the multiplicative group, positive real number का जो मल्टीप्लिकेशन में ग्रुप है उसके क्या होगा, ये आइसोमॉर्फिक होगा, आपको ये प्रूव करना है, ठीक है। तो स्टूडेंट क्या करेंगे, consider the mapping from R plus to R positive multiplication, और यहाँ पे हम एक मैपिंग लेंगे f x is equal to e की पावर एक्स, है ना। आप ऐसी मैपिंग लीजिए जो इसको क्या करती हो, मैप करती हो, जो वन वन और ऑन टू और होमोमॉर्फिक होमोमॉर्फिज्म प्रूव कर दे, ठीक है ना। तो स्टूडेंट क्या करेंगे, we know that कोई भी एक्स वन एक्स टू लेंगे हम, तो हम जानते हैं वही या तो बराबर ले लो कि f x one is equal to f x two लो और x one is equal to x two prove कर दो, या फिर अगर दोनों बराबर नहीं है तो ये दोनों बराबर नहीं आएगा ना, तो वही है। अभी इससे पहले आप बोलोगे सर अभी आप ये बता रहे हो वन वन में तो आपने अलग डेफिनेशन बताई थी, वन वन मैंने आपको क्या डेफिनेशन बताई थी, मैंने ये लिया था कि x one is equal to x two लिया था, याद है। तो मुझे भी ये प्रूव करना था, क्या प्रूव करना था कि x one is equal to x two. तो इसमें ये भी कर सकते हैं, तो हम जानते हैं इसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, ई की power x one is equal to ये क्या होगा, ई की पावर एक्स टू। और जैसे हम देखेंगे तो इसमें हम जानते हैं ये बराबर कब होता है, जब x one is equal to क्या हो जाता है, एक्स टू। इसका मतलब ये क्या है, वन वन है। और आप नॉट इक्वल के भी कर सकते हैं, वो भी बात बराबर है, है ना। Now for every x belongs to R plus there exist, student मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि ये हमारे पास आ, ये आर है and this is R and this is R plus. तो आपको ये प्रूव करना है कि इधर ये हर एलिमेंट के लिए इधर यहाँ पे क्या होगी, एक प्री इमेज एग्जिस्ट करेगी। तो स्टूडेंट यहाँ पे ये ई की पावर एक्स है, तो हम जानते हैं इसके लिए एक एक्स यहाँ पे क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा, है ना। तो हर एक हर ई की पावर एक्स के लिए एक एक्स यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, इसका मतलब ये पे क्या हो रहा है, ऑन टू हो रहा है ना। For any x belongs to R plus, मतलब यहाँ पे x belongs to R plus there exist a log x, है ना। अगर हम यहाँ पे y बराबर वाई भी ले लें तो हम जानते हैं कि एक्स इज इक्वल टू क्या होगा, लॉग वाई हो जाएगा। तो इस टाइप के जो एलिमेंट होंगे वो कैसे होंगे, लॉग लॉग एक्स टाइप के होंगे ना। For x for log x belongs to R such that f log x is equal to e की power log x which is equal to x, then f यहाँ पे क्या होगा, ऑन टू होगा, ठीक है। इस तरह से करते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे स्टूडेंट होमोमॉर्फिज्म की। होमोमॉर्फिज्म क्या होता है, f x one plus x two is equal to e की power x one plus x two. Student जानते हैं इसको ऐसे लिख सकते हैं, ई की power x one into e की पावर एक्स टू। अब यहाँ पे इंटू आ रहा है तो यहाँ पे क्या आएगा, f x one f x two हो जाएगा, ठीक है। देन ये क्या होगा, होमोमॉर्फिज्म हो जाएगा। Since f is homomorphism from the group R plus to the group R positive multiplication में जो ग्रुप है which is bijection, that is ये क्या होगा, आइसोमॉर्फिक होगा। स्टूडेंट इससे पहले मैंने एक एग्जांपल लिया था आपके सामने, और वो एग्जांपल में वहां मैंने लिया था लॉग जेड, लॉग एक्स लिया था, राइट। तो अगर आप इसका उल्टा कर रहे हैं, यहाँ पे हमने हम ये लेके चल रहे हैं, ये से ये लेके चल रहे हैं, अगर हमें ये बोल दिया जाए कि आर प्लस से मल्टीप्लीकेशन है ना, और आपको ये दे दिया जाए आर प्लस, तो फिर हम यहाँ पे लेंगे लॉग एक्स, है ना। हम मैपिंग लेंगे, यहाँ पे क्या लेंगे, मैपिंग लॉग एक्स लेंगे, पर यहाँ पे उल्टा है तो ई की पावर एक्स लेंगे, क्लियर है। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। सो नेक्स्ट एग्जांपल नंबर थ्री देखिए, prove that the following groups are isomorphic. Student आपको ये प्रूव करना है कि ये जो है ये इसका आइसोमॉर्फिक है और ये है ये इसका आइसोमॉर्फिक है। स्टूडेंट ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और बड़े सिंपल से हैं, आपको समझने की जरूरत है, है ना। तो स्टूडेंट हम क्या करेंगे, यहाँ पे ग्रुप वन माइनस वन लेंगे और जी डैश जीरो वन लेंगे, है ना। चूंकि हमें दे रखा है तो यहाँ मल्टीप्लीकेशन और यहाँ पे एडिशन मॉडलो टू है, राइट। तो स्टूडेंट हम जानते हैं <clears throat> हम डिफाइन करेंगे मैप, है ना।
तो जो वन है, वन चूंकि वन इसका आइडेंटिटी एलिमेंट है जी प्लस में, और यहाँ पे इसका आइडेंटिटी एलिमेंट क्या है, तो वन किस पे जाएगा, जीरो पे जाएगा, राइट। तो ऑब्वियसली माइनस वन किस पे जाएगा, वन पे जाएगा। तो ये हम मैपिंग ले लेंगे, है ना, है ना। और हम जानते हैं क्लियरली इट इज बाइजेक्शन, क्योंकि यहाँ पे जो भी एलिमेंट है उसके एक लिए यहाँ पे एक यूनिक इमेज आ रही है ना, तो ये क्या होगा, वन वन भी होगा, और इधर के हर एलिमेंट के लिए यहाँ पे एक इमेज एग्जिस्ट करे, ठीक है। तो इसका मतलब ये ऑन टू भी होगा, राइट। अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट, यहाँ पे इसके टेबल बनाएंगे, है ना। तो हम जानते हैं चूंकि जू जी जी मल्टीप्लीकेशन, तो यहाँ पे टेबल क्या आएगी, इसको बोलते हैं कैलीज टेबल, है ना। One minus one and one minus one student multiply करेंगे, one minus one minus one and one, है ना। तो हम जानते हैं स्टूडेंट यहाँ पे पूरा क्या हो रहा है, क्लियरली ग्रुप बन रहा है, है ना, जहाँ पे वन लाइक क्लोजर है, एसोसिएटिव है, आइडेंटिटी है, इनवर्स सब प्रॉपर्टी यहाँ पे क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है। इसी टाइप से मॉडुलो टू वाला ग्रुप लेंगे जी। स्टूडेंट अगर आपको मॉडुलो वाले में कोई भी डाउट है तो यहाँ पे आई पे जाके मॉडुलो वाला पहले एक बार वीडियो देख लीजिए, आपको दिक्कत नहीं आएगी, समझ में आ जाएगा, राइट। स्टूडेंट यहाँ देखेंगे जीरो वन, ये भी जीरो वन, एडिशन मॉडुलो टू है तो स्टूडेंट जीरो, देन ये आ जाएगा जीरो प्लस वन, वन आएगा, then one plus zero one आएगा, देन वन प्लस वन क्या आएगा टू, और टू मॉडुलो पे क्या आएगी इसके लिए जीरो हो जाएगी, है ना। तो स्टूडेंट यहाँ पे इस टेबल को देखिए आप, आप देखो जहां पर भी यहाँ वन आ रहा है, है ना, जहां पे भी वन आ रहा है वहां यहाँ पे क्या आ रहा है, देखो जीरो आ रहा है, दिख रहा है, और जहां पर भी माइनस वन आ रहा है, दिख रहा है, वहां पे क्या आ रहा है, वन आ रहा है। इसका मतलब ये क्या हो रहा है, बराबर यहाँ पे क्या हो रहा है, ये आइसोमॉर्फिक हो रहा है। बिल्कुल टेबल में अगर वन और माइनस वन को रिप्लेस कर दिया जाए जीरो और वन के साथ, तो ये टेबल ये बन जाती है। इसका मतलब ये क्या हो रहा है, आइसोमॉर्फिक हो रहा है, क्लियर। तो इसको हम इजीली यहाँ पे समझ सकते हैं। तो table two we replace zero by one and one minus one, then we then the two tables become the identical. This shows that F is preserve composition and it is bijection, therefore F is isomorphism, ठीक है। तो यहाँ पे जी क्या होगा, आइसोमॉर्फिक होगा जी डैश के। इसी टाइप से हम एक और एग्जांपल दे रखा था स्टूडेंट यहाँ पे कि आपको ये प्रूव करना है कि जीरो वन टू थ्री फोर यहाँ पे एडिशन मॉडुलो फोर है और one two three four multiplication modulo five है, तो आपको ये प्रूव करना है कि ये दोनों क्या है, आइसोमॉर्फिक है। तो स्टूडेंट इसको भी हम इजीली प्रूव कर सकते हैं। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे part B, let G is equal to zero two one zero one two three and G dash is one two three four, then map G G to G dash, यहाँ पे जीरो वन पे जा रहा है, वन टू पे जा रहा है, टू थ्री पे जा रहा है, थ्री फोर पे जा रहा है। तो स्टूडेंट हम जानते हैं यहाँ पे कैलीज टेबल से हम बना सकते हैं zero one two three and zero one two three. Student यहाँ पे इसकी टेबल बनेगी तो हमारे पास क्या आएगा, जीरो वन टू थ्री, लाइक पूरी टेबल बना सकते हो आप, है ना। इसी टाइप से यहाँ पे हमारे पास ये आएगा। एक्चुअली स्टूडेंट यहाँ पे थोड़ा सा इसने एक्चुअली uh, हमारी जो नॉर्मल टेबल होती है one two three four one two three four यही बनती है, तो आप यही बना दीजिए। आप इसको मैप करेंगे तो जीरो वन पे जाएगा, वन टू पे जाएगा, टू थ्री पे जाएगा, थ्री फोर पे जाएगा, तो आप ये टेबल भी बना सकते हैं। ये बात बराबर इसने यहाँ पे थ्री फोर को ऐसे कर दिया, क्लियर है, तो इट्स ओके, चलेगा, है ना, बात वही है, है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे हम चेक करेंगे तो ये वन वन भी है, ये ऑन टू भी, और स्टूडेंट यहाँ पे होमोमॉर्फिज्म भी हो रहा है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे रिप्लेसिंग one two three one two four three को हम क्या करेंगे, जीरो वन टू थ्री से रिप्लेस करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या बनेगा, टेबल आइडेंटिकल हो जाएगी। दिस शो दैट जी यहाँ पे क्या होगा, जी डैश के आइसोमॉर्फिक होगा। तो स्टूडेंट यहाँ पे देख लेने की जरूरत है। नेक्स्ट आगे एक्चुअली यहाँ पे थ्री फोर है, एक्चुअली उसको टेबल के हिसाब से लिख दिया इसने, so don't worry about that, okay. Next देखिए आप example number four, find the permutation group is isomorphic to group, है ना। तो आपको यहाँ पे ये जो ग्रुप है, है ना, ये आपको ये प्रूव करना है कि ये क्या है, ये एक परमुटेशन ग्रुप के आइसोमॉर्फिक है और आपको वो पता निकालना है, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है स्टूडेंट यहाँ पे जी हमें दे रखा है one minus one iota minus two iota minus iota, and यहाँ पे हम इसकी मैपिंग डिफाइन कर देंगे।
F A is equal to A X, है ना। जो भी एलिमेंट आएगा वो यहाँ पे इस एलिमेंट के साथ क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। और ए यहाँ पे हमारे पास जो एक्स एल एक्स वो किसका है, ग्रुप का एलिमेंट है। तो स्टूडेंट यहाँ पे देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे एफ वन की, है ना। स्टूडेंट यहाँ पे वन एलिमेंट लिया एफ वन, ठीक है। अब स्टूडेंट ये one minus one iota minus iota यहाँ लिख दिया। देन स्टूडेंट इसको हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे, वन डॉट वन, ये यहाँ पे minus one, one into minus one, then iota. तो स्टूडेंट यहाँ पे हम जानते हैं कि वन को हर एलिमेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे इसकी मैपिंग वही आएगी, है ना। फिर student minus one, minus one पे क्या होगा, one minus one iota minus iota को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन आ जाएगा, ये प्लस वन आ जाएगा, ये माइनस आयोटा आ जाएगा, ये प्लस आयोटा आ जाएगा, तो ये हमारे पास बन जाएगा परमुटेशन, है ना। फिर student F iota, F iota क्या होगा स्टूडेंट, इसको आयोटा से मल्टीप्लाई करें तो iota minus iota, iota square minus one हो जाएगा और माइनस आयोटा स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, तो ये हमारे पास ये बन जाएगा, ठीक है। देन स्टूडेंट यहाँ पे एफ माइनस आयोटा, तो स्टूडेंट क्या करेंगे, इस वन माइनस वन आयोटा को माइनस आयोटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास, ठीक है ना। तो अब इसकी हम क्या करेंगे, केलीज टेबल बनाएंगे स्टूडेंट। इसकी हम क्या बनाएंगे, यहाँ पे केलीज टेबल बनाएंगे। ये हमारे पास जी डैश है और हम इसको केलीज टेबल बनाएंगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या बन जाएगा स्टूडेंट, ये पर, परमुटेशन ग्रुप बन जाएगा, है ना। ये यहाँ पे क्या बन जाएगा हमारे पास, एक ग्रुप बनेगा और ये ग्रुप की सभी प्रॉपर्टीज को क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा, है ना, है ना। This is permutation and which is isomorphic to G, है ना। It can be easily seen that the corresponding isomorphism phi is defined as this. यहाँ आप इस तरह से इसको डिफाइन कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ हम प्रूव कर सकते हैं कि जो ग्रुप है one minus one and iota minus iota, ये क्या है यहाँ पे परमुटेशन ग्रुप, इसके क्या है, आइसोमॉर्फिक है, है ना। The group G dash is generally known as a regular permutation group, इसको बोलते हैं regular permutation group and which is isomorphic to G. तो इस तरह से यहाँ पे इसको हम प्रूव करते हैं। तो स्टूडेंट मुझे लगता है कि जो isomorphism वाला जो कंसेप्ट है और उस पर बेस्ट एग्जांपल है वो आपको समझ में आएगा। स्टूडेंट मैं सीधी सीधी बात बता दूं कि अगर कोई भी मैपिंग है, अगर वो वन वन है, वो ऑन टू है और वो यहाँ पे होमोमॉर्फिक homomorphism है, तो वो हमारे पास क्या होता है, isomorphism होता है। और उसके एग्जाम्पल मैंने आपको समझाया, मुझे लगता है आपको एग्जाम्पल समझ में आए होंगे। स्टूडेंट नेक्स्ट जो मेरा वीडियो है वो है यहाँ पे थ्योरम बेस्ड ऑन isomorphism, और उसके बाद फिर मैं आपके साथ यहाँ पे परमुटेशन ग्रुप जो एक टॉपिक और बाकी रहेगा वो करूँगा। देन उसके बाद मैं रिंग स्टार्ट करूँगा। सो स्टूडेंट मेरे जो वीडियोस है वो आपको कैसे लग रहे हैं और अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ आप यहाँ कमेंट करके ज़रूर बताइए। और यहाँ पे मेरे जो वीडियोस हैं ये आप देख सकते हैं, ग्रुप का वीडियो और स्टूडेंट ये Engineering Mathematics और बीएससी से रिलेटेड वीडियोस यहाँ आपको मिल जाएंगे। स्टूडेंट मेरे दो चैनल है, ये मेरा नया चैनल है और ये मेरा पुराना चैनल है। नया चैनल पर भी मैं काफ़ी अच्छा कंटेंट कंटेंट जो है वो अपलोड करने वाला हूँ, तो आप बने रहिए मेरे साथ। और अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए सो that कि आने वाले जितने भी वीडियोस इनके नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। So student thank you so much और बाय बाय, और बने रहिए मेरे साथ, थोड़ा पेशेंस रखिए, बहुत ही जल्दी मैं आपके लिए कंटेंट यहाँ पे अपलोड कर रहा हूँ one by one. So thank you so much, bye bye, धन्यवाद।